नमः संस्कृताय। प्रश्न आठ, मंजूषायाम प्रदत्तै अव्ययपदै, मंजूषा में दिए गए अव्यय पदों से रिक्त स्थानानि रिक्त स्थान पूरित्वा भर करके उत्तर पुस्तिकायाम लिखत, उत्तर पुस्तिका में लिखिए। अब देखिए पुरा का मतलब प्राचीन काल में, यदा, जब, तदा, तब, तत्र, वहाँ, तथा, वैसे, एव, ही। प्रश्न नंबर वन है श्री कृष्ण है और फिर ब्लैंक है सुदामा, शैशवात मीन्स बचपन से, मित्रे मित्र आस्ताम थे। श्री कृष्ण और सुदामा बचपन से ही मित्र थे। कब थे? तो यहाँ पर जो फर्स्ट ब्लैंक है उसमें आएगा पुरा। पुरा का मतलब प्राचीन काल में श्री कृष्ण, फिर आएगा तथा, प्राचीन काल में श्री कृष्ण तथा सुदामा शैशवात मित्रे आस्था, ये हो जाएगा। अब क्वेश्चन नंबर टू देखिए, तौ बाल्ये, तौ का मतलब वे दोनों, बाल्ये बचपन में, गुरु संदीपन से गुरु संदीपन के आश्रम में, आश्रम में, एव ही, ये मीन्स ही, अवसताम रहते थे। तौ बाल्ये गुरु संदीपन से आश्रम में एव अवसताम। नंबर थ्री, यहाँ पर जो ब्लैंक है वहां देखेंगे, गुरु पत्न्या आदेशेन, गुरु पत्नी के आदेश से तौ वे दोनों काष्ठानी आनेतम काष्ठ लाने के लिए वनम गतौ वन में चले गए। काष्ठानी मीन्स लकड़ियां। अब यहां पर आएगा यदा, क्या आएगा? यदा। यदा गुरु पत्न्या आदेशेन, यदा का मतलब जब, जब गुरु पत्नी के आदेश से दोनों लकड़ियां लेने के लिए वन में चले गए। फिर आगे नंबर फोर में आएगा तदा, तब। नंबर फोर में क्या आएगा? तदा। तदा मीन्स तब। वने काष्ठानाम कृंतन कार्य, वन में लकड़ियों के काटने का कार्य, तयो उन दोनों ने रतयो लीन सूर्यास्त भवत, लीन होने से सूर्यास्त हो गया। तो यहां पर जो है तत्र आएगा। तत्र का मतलब वहां, वने वन में, काष्ठानाम लकड़ियों के, कृंतन कार्य काटने के कार्य में, तयो उन दोनों के रतियों लीन होने पर सूर्यास्त है, बहुत सूर्यास्त हो गया। कहने का मतलब यह है कि लकड़ी काटने में इतने बिजी हो गए कि पता ही नहीं चला सूर्यास्त हो गया। ठीक है, अब एक बार और हम करते हैं और आंसर का अभ्यास करते हैं। पुरा श्री कृष्ण तथा सुदामा शैशवात् मित्रे आस्ताम तौ बाल्ये गुरु संदीपनस्य आश्रमे एव अवस्थां यदा गुरुपत्न्या आदेशेन तौ काष्ठानि आनेतुं वनं गतौ तदा वने काष्ठानां कृन्तन कार्ये तयोरतयो सूर्यास्त अभवत्। उभौ तौ उभौ तौ वे दोनों हिंसक प्राणिभ्य हिंसक प्राणियों से भीतो डरे हुए एकम वृक्षम आरूहे एक वृक्ष पर बैठ करके तत्र स्थितो वहीं बैठ गए। वे दोनों हिंसक प्राणियों से डरे हुए एक वृक्ष पर आरूह्य चढ़ करके तत्र स्थितो वहाँ बैठ गए। वहाँ बैठ गए। ठीक है? क्वेश्चन नंबर नाइन। मंजूषायां प्रदत्तै अव्यय पदै रिक्त स्थानानि पूरित्वा उत्तर पुस्तिकायां लिखत। मंजूषा में दिए गए प्रदत्त यहाँ पर तय में दो मात्रा आ जाएँगी। ठीक है, इसको दो मात्रा वाला पढ़े हैं, प्रदत्तई। मंजूषाएँ मंजूषा में दिए गए अव्यय पदों से रिक्त स्थानानि रिक्त स्थान पूरित्वा भर करके उत्तर पुस्तिकायाम लिखत, उत्तर पुस्तिका में लिखिए। बही का मतलब होता है बाहर। एव मीन्स ही, उच्चई मीन्स ज़ोर से, किमर्थम किस लिए, अपि भी। और अपि शब्द जहाँ हम वाक्य के प्रारंभ में लिखते हैं तो इसका मतलब हो जाता है क्या। अब पिता पूछ रहा है कि पुत्र ऐसे कोलाहल है, यह कोलाहल शोर भवती हो रहा है, तो यहाँ पर क्या आएगा? ये कोलाहल भवती हो रहा है, तो यहाँ पर आंसर आ जाएगा, क्या आ जाएगा? किमर्थम, किस लिए हो रहा। फिर आ जाएगा यहाँ पर बही, बही का मतलब बाहर। एका नटी, एक नटी स्वनृत्य कौशलम प्रदर्शयति, अपना नृत्य कौशल दिखा रही है, ये हो गया। अब आगे देखिए, पिता पूछ रहा है किम कश्चित गायती, क्या कोई गाती है? वादयति अपि, बजाती भी है, अपि यहाँ पर आ जाएगा अपि। पुत्र आम हाँ, नटे नट, उच्चई ज़ोर से, उच्चई मीन्स ज़ोर से, गायती गाता है, ढोलकम वादयति चे और ढोल बजाता है, कुशले खलु से वह कुशल है, कौशलम प्राप्यते कौशल प्राप्त करता है। पिता अवश्यम अवश्य, अभ्यासीन अभ्यास से, यहाँ पर आएगा एव, एव का मतलब ही, अभ्यास से ही कौशलम प्राप्यते कौशल प्राप्त होता है। एक बार फिर देखेंगे। पिता पुत्र ऐसे कोलाहल किमर्थम भवति, पुत्र ये कोलाहल किस लिए होता है? पुत्र बहि एका नटी स्वनृत्य कौशलम प्रदर्शयति, बाहर एक नटी अपने नृत्य का कौशल दिखा रही है। पिता किम कश्चित गायती, क्या कुछ गाती है? वादयति अपि, बजाती भी है क्या? पुत्र आम हाँ, नटे उच्चै गायती, नट ज़ोर से गाता है, ढोलकम वादयति चे और ढोलक बजाता है। कुशले खलु से वह कुशल है, कौशलम प्राप्यते कौशल प्राप्त होता है। पिता अवश्यम अवश्य, अभ्यासीन अभ्यास से, यहाँ पर आएगा एव ही, कौशलम प्राप्यते कौशल प्राप्त होता है, अभ्यास से ही कुशलता प्राप्त होती है। नंबर टेन देखिए, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। मंजूषायाम प्रदत्तई अव्यय पदतई, मंजूषा में दिए गए अव्यय पदों से रिक्त स्थानानि पूरित्वा रिक्त स्थान भर करके, रिक्त स्थान भर करके उत्तर पुस्तिकायाम लिखत, उत्तर पुस्तिका में लिखिए ये बात। अब देखिए यावत जब तक और तावत तब तक, ये अर्थ है। अत्र यहाँ, तत्र वहां, यदा जब और कदा कब, यदा जब कदा कब। पुरा प्राचीन काल में स्वः आने वाला कल, है बीता हुआ कल। अब रविवासरे आसीत रविवार था, तो जो आसीत है ये पास्ट टेंस में है, कहने का मतलब लंग लकार भूतकाल में। तो यहाँ पर जो पहले आएगा क्या आएगा? हये। हये का मतलब होता है बीता हुआ कल, जिसको इंग्लिश में यस्टरडे बोलते हैं। तो फर्स्ट में आ जाएगा हये का मतलब कल, रविवासरे रविवार आसीत था। और भवि मंगलवासरे भविष्यति मंगलवार होगा, मंगलवार होगा कब? स्वय, स्वय का मतलब कल, इस स्वय का मतलब आने वाला कल और हये का मतलब बीता हुआ कल। इस स्वय का मतलब होता है फ्यूचर टेंस भविष्य का, और हये का मतलब पास्ट टेंस भूतकाल।
अब यहाँ देखिए, मम माता अनुमतिम दास्यति, मेरी माता जी अनुमति देंगी, तदा तब अहम नाटकम दृष्टुम, मैं नाटक देखने के लिए गमिष्यामि जाऊँगा। तो यहाँ पर आ जाएगा यदा, क्या आ जाएगा? यदा आ जाएगा। जब मेरी माँ अनुमति देंगी तब मैं नाटक देखने के लिए जाऊँगा। यदा जब मम माता मेरी माता अनुमतिम दास्यति, अनुमति देंगी, तदा तब अहम नाटकम दृष्टुम, मैं नाटक देखने के लिए गमिष्यामि जाऊँगा। अब है स्थास्यन्ति सरित, सरिता का मतलब नदियाँ, स्थास्यन्ति रहेंगी, महीतले इस धरती पर, धरती पर नदियाँ रहेंगी। रामायणी कथा लोकेषु प्रचरिष्यति, रामायण की कथा संसार में प्रचरिष्यति, प्रचलित होती रहेगी। तो यहाँ पर फर्स्ट में आएगा यावत का मतलब जब तक, जब तक नदियाँ महीतले पृथ्वी पर स्थास्यन्ति रहेंगी, तावत तब तक रामायणी कथा लोकेषु प्रचरिष्यति, रामायणी कथा संसार में प्रचलित होगी, फैलेगी। ठीक है, तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर थ्री है यावत और सेकंड में आएगा तावत। तावत का मतलब तब तक, यावत का मतलब जब तक। जब तक नदियाँ धरती पर रहेंगी तावत तब तक रामायणी कथा, रामायण की कथा लोकेषु प्रचरिष्यति, संसार में प्रचलित होती रहेगी। कालिदास है कालिदास अभवत हुआ था, कालिदास हुआ था, कब हुआ था? पुरा, पुरा का मतलब प्राचीन काल में। तो कालिदास है पुरा अभवत, कालिदास प्राचीन काल में हुआ था। परम तस्य निश्चित कालम न जाने, लेकिन उसका निश्चित काल नहीं जानते हैं। आम्र वृक्षा कोकिला संति, यहाँ पर आ जाएगा अत्र का मतलब यहाँ, अत्र आम्र वृक्षा, यहाँ पर आम के पेड़ हैं, और तत्र कोकिला संति, वहाँ कोयल होंगी, तत्र कोकिला संति, वहाँ पर कोयल होंगी। एक बार फिर देखेंगे, हये रविवासरे आसीत स्वयं मंगलवासरे भविष्यति, यदा मम माता अनुमति दास्यति तदा अहं नाटकं द्रष्टुं गमिष्यामि। यावत् स्थास्यन्ति सरिते महीतले तावत् रामायणी कथा लोकेषु प्रचरिष्यति। कालिदासे पुरा अभवत् परं तस्य निश्चित कालं न जाने।
अत्र आम वृक्षा तत्र कोकिला भवन्ति, जहाँ आम के, यहाँ आम के वृक्ष हैं और वहाँ कोयल है। ठीक है, इस प्रकार से हम आंसर देंगे। धन्यवाद।